नमस्कार दोस्तों फिर से स्वागत है मेरी यूटिब चैनल पे Mixed Punch with Suparna तो गाइस जैसे कि आप लोगों को पता है कि नील हर्ट का हो गया है एविक्षन अविक्षन होकर वो घर से बाहर आए बहुत जगा वो अपना इंटर्वियू दे रहे है जो कि नॉर्मली जो भी अविक्ष होते हैं वो करते हैं तो सिधात कानन के एक इंटर्वियू पे नील गये कन्वसेशन किसमें हुआ वो अलग बात है अच्छली जो अभिशीक और इशा का रिलेशनशिप है घर के अंदर उसके बार में एक कन्वसेशन उठा वहाँ पर नील ने ऐसा कुछ बात कहा सुनकर मैं भी शॉक्ट होगी क्योंकि मैं बिक बॉस 17 जो देखती हूँ उसका ए नॉर्मल कि कुछ सब लोग गुड़ पेज पे गुड़ शेप पे हर टेम नहीं रह सकते लिकिन ऐसा कुछ बात नील ने बोला वो सुनकर मैं भी होगी शॉक्ट मैं सोच में पढ़ गए कि रिली आम सपोर्टिंग अ गुड़ परसन और नॉट चले क्या बात है क्या कहा है नील ने बात करते हैं उससे पहले अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे ताकि कोई भी नियूस है मैं आप लोग के साथ शेयर कर सको और पहुचा सको तो बेसिकली अभी शेयक और इशा का जो लास्ट वीक का रिलेशनशिप ना नियू यार के दिन थोड़ा बेटर हुआ लेकिन अभी शेयक ने जो कहा था मैं प्रीविएस एक वीडियो में भी बोली थी कि अभी शेयक अगर कोई भी लर्की जिसको आप बोल रहे हो कि वो आपके एक्स कल्फन थी और आप अभी भी चाहते हो कि वो आपके जिंदगी में बापस आए आप उनके लिए रोते हो थ्रूआउट दी सीजन डे वान से आप रोते आए हो उसके लिए और आप बहुत जादा बहुत जादा इंटो इन्टो आप हम सभी को कही नहीं लगा था राइट कि अभी शेयक वास ट्रूली इंटो हर अभी भी शेयक बहुत प्यार करता है अभ आप नहीं हो कभी भी आप यह नहीं बोल सकते हो कि आप रात रात जाते हो बाहर दूसरे लड़कों के साथ राद उटाते हो जो कि जगड़ा जगड़ा में बोल दिया था अभी शेयक ने जिसका डेफिनेटली मैं अगेंस्ट पे बोली थी और मैं अभी भी बोलूंगी व अभीशेख डेफिनेटली नॉट रॉंग अभीशेख अपने मुनावर के साथ जो फ्रेंडशिप जो बॉन्डिंग रखा है वो बहुत पॉजिटिव है वो सही है साथे साथ डेफिनेटली अभीशेख नॉट बैट पॉर्सन करेक्ट मी आपको क्या लगता है क्योंकि मुझे नहीं रखता कि बहुत खड़ाब इंसान है बंदा खड़ाब नहीं है लेकिन उसका सिट्वेशन उसका टॉक्सिक नीचर है जिसमें वो गुसा हो जाता है अरोग पॉक किया और इशा ने वहाँ पर कहा कि तू अपने मम्मी बापा को रुलाता है तो कैसा लगा है फिर अभीशेख ने उसका जवाब देते हुए कहा कि मैं तेरे लिए रुलाया था बिकेज मैं इतना जादा तुससे कनेक्टेड था वो लोग बोलते गया है कि छोड़ त बाहर आजाओ लेकिन मैं नहीं आपाया इसलिए मैं उन लोगों को रुलाता था परकास कोई भी पैरेंस अपने बच्चे को ऐसे हाल में नहीं देख सकता कभी भी ने तो वही चीज हुआ अभीशेख के पैरेंस के साथ और जिसके वदल से अभीशेख ने रुया था लेकि भी ब Shivamayan भीशेख तो इश्चा पर निल ने कहा कि इश्चा के घृधब बहुद अभीशेख टोफेस तो इश्चा पर उसे करके बींड वही इस है को अभीशेख निल को अभीशेखbach ने नहीं को जो कहा ने रुज़ प् investigator時間 को मैं और छू Αंभीशेख निल लो मैं आपर जब इशा ने उसको छोड़ कर गया तो six month जब जो अभिशेग बोलता है कि मैं बेट पे था बेट पे था ये वही time है उस time पे वो hospital पे था अभिशेग अपना treatment के लिए because वो उस रिष्टे से निकालने ही पाए तो लेकिन वही चीज को इशा ऐसे करके mute करके उसको दिखाती ह ताकि वो शायद नेशनल डेवी पे ना है जो भी हो डीजन एक्सवाइज़ अगर नीचे नहीं कर सकते किसी को आफ इतना नीचे नहीं गिर सकते आप ऐसे नहीं बोल सकते तो यह देखते हैं आगे और क्या गलत होता है तो यह चीज ने कहाँ और नील के भी जूट या गलत बात तो नहीं बोलेगा जितना दिन भी आपने देखा बिग बास के घर पे नील का परसनालिटी बहुत ही अलग है तो ऐसा काम नहीं करेगा आपको क्या कहने है अगर बास के सपोर्ट में हो जरूर कमेंट करके बताएगा और भी कुछ नीज़स है जो कि डेफिनेटल आप लोगो कर साथ शेयर करऊंगे रिगारिंग बिग बास साथी साथ बहुत सारे रिव्यूस आप लोगो किस चीज का रिवीव्यूस चाहिए वह भी आप लोगो किसीज रह सके एक दूसरे कर साथ थैंक यू सो मच पर वाचिग मैं वीडियोस और लाइकिंग मैं वीडियोस और थैंक यू सो मच पर दी ताइम बाइव फर नाव मिलते है नेक्स वीडियो पर बाइ